नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Padtal दुनिया भर की। एक सीधा सवाल कि जिस तरह से ब्राज़ील और चीन पास आ रहे हैं, जिस तरह से वह डॉलर के खिलाफ अपनी एक वैकल्पिक व्यवस्था शुरू कर रहे हैं, क्या उससे अमेरिका परेशान हो रहा है? और परेशान हो रहा है तो क्या उसका दबदबा कम होगा अंतर्राष्ट्रीय फलक पर? दोस्तों, हम सबने देखा कि किस तरह से ब्राज़ील के राष्ट्रपति गए चीन और वहाँ पर लंबी वार्ता हुई। उन्होंने साफ-साफ शब्दों में चीन में जो कहा, शायद उसकी गूंज अंतर्राष्ट्रीय फलक पर बहुत लंबे समय तक रहने वाली है। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि वह आर्थिक मदद चाहते हैं चीन से। वजह वजह उन्होंने साफ बताई कि जब से वह सत्ता में आए हैं ब्राज़ील में, अमेरिका पूरी तरह से उन्हें आर्थिक संकट में डालने के लिए उतारू है। एक के बाद एक अमेरिकी कंपनियाँ ब्राज़ील से वापस जा रही हैं और ऐसे में ब्राज़ील की अर्थव्यवस्था बड़े पैमाने पर लड़खड़ा रही है। आपको मेरे पीछे जो नक्शा दिखाई दे रहा है वह बता रहा है कि 2000 तक जो आर्थिक संबंध थे, जो विश्व व्यापार है, उसमें क्या स्थिति किसकी थी। यहां पर जो नीला रंग है, गहरा नीला रंग, वह बता रहा है अमेरिका के दबदबे की कहानी और साथ ही में चीन है लाल रंग में। यह है 2000 तक का डाटा। इसके बाद आप देखिए 2020, पूरी तस्वीर बदल जाती है। जी हाँ, पूरी तस्वीर बदली हुई है। इस पूरे विश्व के नक्शे में आपको दिखाई दे रहा है कि चीन का कारोबार, चीन का आर्थिक साम्राज्य पूरी दुनिया में किस तरह से फैला है। और इसमें खास तौर पर आप देखिए ब्राज़ील, क्योंकि ब्राज़ील इस समय चर्चा पे है। ब्राज़ील में किस तरह से नक्शा पूरा बदला है और ऐसे में Lula का चीन जाना और वहाँ से बहुत स्पष्ट संकेत देना, सिर्फ मामला आर्थिक साझेदारी का ही नहीं है। यहाँ पर उन्होंने साफ-साफ कहा, जिसे वो पहले भी कह चुके हैं, कि चीन को यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है, जो संघर्ष चल रहा है, उसमें शांति के लिए कदम बढ़ाना चाहिए। हम सब इस बात पे चर्चा कर चुके हैं इससे पहले भी कि किस तरह से चीन और रूस एक साथ मिले, 11 सूत्रीय मांग सामने आई, शांति का एक रास्ता चीन ने सुझाया रूस के साथ मिलकर।
और भूलिए नहीं, ये जो खबर आप देख रहे हैं इसमें यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की साफ-साफ शब्दों में एक महीने पहले कह रहे थे कि वह चीन की भूमिका को लेकर सकारात्मक हैं। यानी बहुत कुछ घटित हो रहा है आर्थिक साझेदारी के साथ-साथ, और ऐसे में चीन और ब्राजील का साथ आना बहुत अहम इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर डॉलर का जो वर्चस्व है दुनिया में, जी हाँ, आपको याद है, हम सब जानते हैं कि दुनिया भर में आने जाने के लिए, व्यापार करने के लिए, किसी भी देश में अपनी करेंसी को दूसरी करेंसी में तब्दील करने के लिए डॉलर ही वह करेंसी है जिसमें सबसे बड़े पैमाने पर ट्रेड होता है। यूक्रेन युद्ध जब से शुरू हुआ तब से रूस ने कोशिश किया कि एक दूसरा रास्ता निकाले, और उस दिशा में ब्राजील और चीन जब साथ आए तो उन्होंने एक अहम ऐलान किया कि वे डॉलर मुक्त हस्तक्षेप करेंगे, व्यापार करेंगे। और शायद यह एक बहुत बड़ी परेशानी का वजह हो सकता है, सबब बन सकता है अमेरिका के लिए। और ख़ास तौर से जिस तरह से यूक्रेन को लेकर बातचीत हो रही है, चीन की भूमिका को लेकर बातचीत हो रही है, उसमें तस्वीर अमेरिका को और ज़्यादा परेशान करने वाली है। शुक्रिया।